आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फ़ोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूँ आप सभी का। आपका प्रश्न है C three H seven O two N अणुसूत्र वाला एक यौगिक आयरन तथा सांद्र HCl के साथ अभिक्रिया कर अणुसूत्र C3HN वाला यौगिक बी बनाता है। ठीक है, और कह रहा है कि यौगिक बी NaNO2 तथा HCl के साथ क्रिया करके एक अन्य यौगिक C बनाता है जिसका अणुसूत्र C3H8O है। ठीक है, और यौगिक C सोडियम के साथ बुदबुदाहट उत्पन्न करता है और CrO3 के साथ ऑक्सीकरण पर यौगिक C तीन कार्बन परमाणु युक्त एक संतृप्त ऐल्डिहाइड देता है। ठीक है ना, तो कह रहा है कि ए, बी तथा सी की संरचनाएँ ज्ञात कीजिए एवं सन्निहित अभिक्रियाओं की समीकरण लिखिए। ठीक है, तो आइए हम अपने प्रश्न के उत्तर को समझते हैं और जो है इनकी समीकरणों को भी लिखते हैं। ठीक है ना, तो जैसे कि पहले हमें क्या ए यौगिक दिया है, उसका अणुसूत्र दिया हमें C three H seven O two N. ठीक है, तथा यौगिक बी का भी अणुसूत्र यहाँ पर हमें दिया है C three H nine N तथा सी का अणुसूत्र जो है वह हमें दिया है C three H eight O. ठीक है ना, तो इस प्रकार से ये जो है हमें ये ए, बी तथा सी तीनों ही यौगिकों के अणुसूत्र हमें दिए हुए हैं। ठीक है ना, तो अब पहले क्या कह रहा है कि ये जो यौगिक ए है वह आयरन तथा सांद्र HCl के साथ अभिक्रिया कर सी यौगिक बी बनाता है और यौगिक बी NaNO2 तथा HCl के साथ क्रिया करके एक अन्य यौगिक अन्य यौगिक सी बनाता है जिसका अणुसूत्र इतना है और यौगिक सी जो है वह सोडियम के साथ बुदबुदाहट उत्पन्न करता है और CrO3 के साथ ऑक्सीकरण पर यौगिक तीन कार्बन वाले पार, पर, तीन कार्बन परमाणुओं युक्त एक, ठीक है ना, युक्त एक संतृप्त ऐल्डिहाइड देता है। ठीक है ना, यानी कि ये जो हमारा C three H eight O O है, ठीक है ना, इसकी जो है हमने यहाँ पर CrO3 के द्वारा ऑक्सीकरण करा दिया, तो इसके फलस्वरूप जो है वह हमें तीन कार्बन युक्त एक संतृप्त ऐल्डिहाइड प्राप्त होता है। तो तीन कार्बन युक्त संतृप्त ऐल्डिहाइड से क्या तात्पर्य है, C H three, C H two, C H O. ठीक है, तो जैसा कि देख सकते हैं इसमें हमारे तीन कार्बन है और ये जो सी एच ओ है एक हमारा एल्डिहाइड समूह है, बाकी दोनों को तीनों ही जो कार्बन है उनकी संयोजकताएं जो हैं वह पूर्ण है और ये जो दो कार्बन है इन दोनों के मध्य जो है वह हमारा एकल बंध है, यानी कार्बन कार्बन के मध्य से यहाँ पर एकल एक बंध उपस्थित है, जिसके कारण से यह हमारे एक संतृप्त ऐल्डिहाइड है। ठीक है ना, तो ये संतृप्त ऐल्डिहाइड है, तो ये हमारा क्या है, प्रोपेन एल्डिहाइड, प्रोपेन एल्डिहाइड।
ठीक है ना? प्रोपेनल्डिहाइड है ये हमारा, ठीक है ना? तो ये प्रोपेनल्डिहाइड का जो है हमने ऑक्सीकरण कराया, वो प्रोपेनल्डिहाइड को हमने कैसे प्राप्त किया था? सी का जब हमने ऑक्सीकरण कराया था सी आर ओ थ्री की उपस्थिति में। तो ये हमारा जो यौगिक सी है, ये अवश्य एक हमारा एल्कोहल होना चाहिए, क्योंकि जब हम एल्कोहल का ऑक्सीकरण कराते हैं C R three C R O three की उपस्थिति में, तो हमें यहाँ पर जो है वह एल्डिहाइड प्राप्त होते हैं। ठीक, तो जैसे कि हमें एल्कोहल का यहाँ पर अणुसूत्र दिया है, तो इसके आधार पर जो है अब हम सी की जो है वह संरचना बना लेते हैं। ठीक है ना, तो तीन कार्बन है, आठ हाइड्रोजन है और एक ऑक्सीजन, तो ये जो हमारा बनेगा ये बनेगा कुछ, इसकी संरचना जो है हमारी आ जाती है सी एच थ्री, ठीक है ना, C H three C H two C H two O H. ठीक है, तो जैसे कि देख सकते हैं इसमें तीन कार्बन है, तीन दो पाँच दो सात एक आठ हाइड्रोजन है और एक ऑक्सीजन है, यानी ये जो है सी यौगिक जो है वह हमारा क्या होगा, प्रोपेनॉल होगा। प्रोपेनॉल जो है ये हमारा यौगिक सी है, ठीक है ना। और इसका जो है अब हमने यहाँ पर ऑक्सीकरण कराया है सी आर ओ थ्री की उपस्थिति में, तो ये जो है ऑक्सीकृत होकर के यहाँ पर हमारा जो है प्रोपेनल्डिहाइड बना रहा है, ठीक है ना। यानी कि यहाँ पर हमें बना रहा है C H three C H two C H O बना रहा है, प्लस साथ में जो है एक अणु हमें जल का प्राप्त होगा इस अभिक्रिया में। ठीक, तो इस प्रकार से जो है ये हमने यहाँ पर यौगिक सी की पहचान कर ली है, ठीक है ना। ये जैसा कि हमसे प्रश्न में कह रहा था कि ये जो सी यौगिक है ये सोडियम के साथ जो है बुदबुदाहट भी उत्पन्न करता है, तो ये ये भी हमारी अभिक्रिया है। ठीक, तो ये जो है प्रोपेनॉल की जो है वह हम एन ए ओ के साथ जो है इसकी अभिक्रिया को देख लेते हैं। तो C H three C H two C H two O H, ये हमारा प्रोपेनॉल हो गया। इसकी जो अभिक्रिया हमने सोडियम धातु से कराई, ठीक है ना, तो ये जो सोडियम धातु है ये हमारे इससे जो है वह हाइड्रोजन को विस्थापित कर देती है इसके यहाँ से, और यहाँ पर जो है हमें सोडियम प्रोपॉक्साइड का निर्माण होता है, यानी कि C H three C H two C H two O N A, ठीक है ना। इसको हम क्या कहेंगे, सोडियम प्रोपॉक्साइड, प्रोपॉक्साइड, ठीक है ना। तो ये जो है सोडियम प्रोपॉक्साइड बना, तथा यहाँ से जो है अब हमारा हाइड्रोजन गैस निकलती है, और ये जो हमारी हाइड्रोजन गैस होती है यही बुदबुदाहट के साथ निकलती है, ठीक है ना, हाइड्रोजन गैस, ठीक है, यही इसी के कारण से जो है हमारी बुदबुदाहट उत्पन्न होती है। ठीक, तो इस प्रकार से जो है ये हमने ये समीकरण भी जो है देख ली, ठीक है ना। अब ये यौगिक जो ये सी है हमारा यानी प्रोपेनॉल, ठीक है, ये हमने बी से प्राप्त किया था, ठीक है। तो बी की जब हमने यहाँ पर जो है ए, किसके साथ का अभिक्रिया कराई थी, NaNO2 के तथा HCl के साथ अभिक्रिया कराई थी, तब हमें ये प्राप्त हुआ था, ठीक है ना। तो ए, जैसे कि हमारा यौगिक जो सी है वह हमारा है प्रोपेन वन ऑल है, ठीक है। तो जब हम किसी अमीन की अभिक्रिया एच एन ओ टू से कराते हैं यानी नाइट्रस अम्ल से कराते हैं HCl की उपस्थिति में, तो हमें अल्कोहल प्राप्त होते हैं, ठीक। तो जैसे कि यहाँ पर जो है हमें वह कितने तीन कार्बन वाला जो है अल्कोहल चाहिए। तो तीन कार्बन वाले ही यहाँ पर जो है अमीन के साथ जो है हम यहाँ पर अभिक्रिया कराएँगे। ठीक है, यानी कि ये जो हमारा यौगिक बी होना चाहिए वो क्या होना चाहिए, C H three C H two C H two N H two होना चाहिए। ठीक है ना, यानी ये प्रोपिल एमीन होना चाहिए। ठीक है, क्या होनी चाहिए, प्रोपिल एमीन। तब इसकी जो अभिक्रिया हम एच एन ओ टू से कराएं, यानी इसको हम लिख सकते हैं एच ओ एन ओ, ठीक है ना, तो इसको एच ओ एन ओ लिख सकते हैं हम। तो यहाँ पर क्या होता है कि ये जो हमारा एन एच टू है, ठीक है, तो इसमें जो ये जो हमारा नाइट्रोजन है ये हमारे जो है इस नाइट्रोजन के साथ संयोग करता है और एन टू बनाकर निकल जाता है, और ये एच टू जो है ये हमारे इस ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया करके एच टू ओ बनाकर निकल जाता है, और ये जो बचा ओ एच समूह, ठीक है, तो ये ओ एच समूह जो है ये हमारे यहाँ पर जाकर के इस कार्बन से जुड़ जाता है और यहाँ पर जो है वह अल्कोहल का निर्माण करता है। तो यहाँ पर जो ये HCl की उपस्थिति होती है, ठीक है ना, यानी अम्लीय माध्यम में हम इसकी अभिक्रिया कराते हैं, तो ये हमारा देगा C H three C H two C H two O H plus N two plus H two O. ठीक है, तो ये हमें क्या प्राप्त हो गया, प्रोपेनॉल प्राप्त हो गया। ठीक है, और ये ये क्या था हमारा, प्रोपिल एमीन, प्रोपिल एमीन है ये हमारी, ठीक है ना। अर्थात जो यौगिक बी जो था वह हमारा क्या है, प्रोपिल एमीन। चूंकि अब इसको जो है हम स्पष्ट कर लें कि ये क्यों है, कि जैसा कि इसका अणुसूत्र हमें दिया था C three H C three H nine N, C three ना, ठीक है ना, C three H nine N दिया था इसका अणुसूत्र। अब जैसे कि इसमें देखें हमारे कार्बन कितने हैं, एक दो तीन कार्बन है, तीन दो पाँच दो सात दो नौ हाइड्रोजन है तथा एक नाइट्रोजन है। अतः ये जो यौगिक बी हमने लिया है प्रोपिल एमीन, ये सही है, क्योंकि यही जो है हमारा अणुसूत्र भी दिया है। ठीक, तो ये भी हमने इसकी यहाँ पर अभिक्रिया देख ली और ये जो है यौगिक बी की जो है हमने पहचान कर ली, जो कि है हमारा प्रोपिल एमीन। ठीक, और ये प्रोपिल एमीन अब हमें कहाँ से प्राप्त हुआ है ये भी हम देखें। तो प्रोपिल एमीन जो है कब प्राप्त हुआ है, जब हमने यौगिक ए की जो है वह आयरन तथा HCl के साथ अभिक्रिया कराई थी। ठीक है ना, तो ये हमारा आयरन और एच सान्द्र HCl जो होता है ये हमारा अपचय अपचायक होते हैं, यानी कि ये हाइड्रोजन उपलब्ध कराते हैं और ये जो है अपचयन कर देते हैं यौगिक का, जिसके साथ ये अभिक्रिया कर रहे होते हैं। ठीक, तो जैसे कि यौगिक ए का जो अणुसूत्र हमें यहाँ पर दिया C three H seven O two N, ठीक है, और ये जो है हमारा यौगिक बी क्या था, ये हमारा था प्रोपिल एमीन, ठीक है ना, यानी कि C H three C H two C H two N H two था ये हमारा, ठीक है ना। तो ये प्रोपिल एमीन था, तो जैसे कि हम देखें हमें एमीन में परिवर्तित करना है ए को, ठीक है, वो भी कैसे, आयरन और HCl के साथ अभिक्रिया करा के, यानी कि इसका अपचयन कराना है, ठीक है ना। तो जब अपचयन कराना है तो यानी कि ये जो हमारा ए है वह भी हमारा तीन कार्बन का ही है और ये हमारा एक जो है वह नाइट्रो समूह वाला यौगिक होगा, अर्थात वन नाइट्रोप्रोपेन की यदि हम जो है वह आयरन तथा HCl के साथ अभिक्रिया करा दें तो उसका अपचयन हो जाएगा और हमें यहाँ पर जो है प्रोपिल एमीन प्राप्त होगी, ठीक है ना। तो यानी यौगिक ए हमारा क्या होगा, वन नाइट्रोप्रोपेन, यानी कि C H three C H two C H two N O two, ठीक है, वन नाइट्रो प्रोपेन, ठीक है। तो जैसे कि देखें ये अणुसूत्र जो हमें दिया है क्या उससे मिलता है ये, तो तीन कार्बन यानी एक दो तीन कार्बन है, तीन दो पाँच दो सात, सात हाइड्रोजन है, दो ऑक्सीजन है, एक नाइट्रोजन है, यानी कि वन नाइट्रोप्रोपेन जो है वह हमारा यौगिक ए हो सकता है, ठीक है ना। तो इसकी जो है हम रासायनिक समीकरण देख लेते हैं कि किस प्रकार से इसका अपचयन होता है और हमें जो है यहाँ पर अपना प्रोपिल एमीन प्राप्त होता है। तो यहाँ पर C H three, C H two, C H two, N O two, ठीक है ना। तो इसकी अभिक्रिया जो है वह हमने आयरन तथा सांद्र HCl के साथ करा दी, ठीक है ना। तो इसके फलस्वरूप जो है इसका अपचयन होता है और हमें यहाँ पर छह हाइड्रोजन प्राप्त होते हैं, ठीक है। तो जो छह हाइड्रोजन प्राप्त होते हैं तो वो क्या होता है कि ये जो है दो ओ टू जो है ये चार हाइड्रोजन साथ अभिक्रिया करके टू एच टू ओ बना करके जो है निकल जाते हैं, ठीक है ना। ये हमारे यहाँ पर जो है क्या बनाएंगे, टू एच टू ओ बनाएंगे, ठीक है ना। तो ये हमारे यहाँ पर टू एच टू ओ बन गया, प्लस अब ये जो बचे हुए दो हाइड्रोजन बचे, ठीक है, ये दो हाइड्रोजन जाके हमारे इस नाइट्रोजन से जुड़ते हैं और यहाँ पर प्रोपिल एमीन यानी C H three, C H two, C H two, N H two को बनाते हैं, प्रोपिल एमीन, ठीक है। तो जैसा कि हम देख सकते हैं यहाँ पर वन नाइट्रोप्रोपेन का जब हमने आयरन तथा HCl के द्वारा जो है वह अपचयन कराया तो हमें उसके फलस्वरूप प्रोपिल एमीन प्राप्त हो गई, ठीक है। तो अतः इससे यह स्पष्ट होता है कि ये जो हमारा यौगिक ए है, ठीक है, वह हमारा क्या होगा, वन नाइट्रोप्रोपेन होगा, ठीक है। तो इस प्रकार से हमने यौगिक ए, यौगिक बी तथा यौगिक सी की जो है वह पहचान कर ली, ठीक। तो इसी प्रकार से जो है ये हमारे प्रश्न का उत्तर पूर्ण होता है। आशा करता हूँ आप सभी को उत्तर समझ में आया होगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या Whatsapp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।